दोस्तों गुड मॉर्णिंग एंड वेलकम टो टेस्ट बूक डॉट कॉम आई होप सो आडियो वीडियो आपको अच्छे से आ रहे होगी दोस्तों आज थोड़ा सा लेट हो गया क्लास रीजन क्या है कि आ रहे थे अचानक से सब्जी से भड़ा हुआ जो ट्रॉली थी वो वीचारी पलड गई वीचारी पलड गई तो जिसकी वाज़े से जो है वो रास्ता जाम हो गया क्यर कोई बात ने पार्ट आप लाइफ है चले गाईस तो आज हम लोग यहाँ पर क्या करने वाले हैं जो हमने कल पड़ा है उसका रिवीजन करेंगे सभी लोग को यहाँ पर दोस्तों से बोल दो जिससे की वो भी जो है हमारे साथ जुड़ करके इस क्लास का आनन्द ले सके जल्दी से फटा फट से अपने ग्रूप में सेयर कर दो ठीक है और सभी लोग को आडियो वीडियो अच्छे से अगर आ रहा है तो मुझे बता देंगे कि सार सब कुछ बढ़िया है और फिर क्लास को सुरू करते है ठीक है ना चलिए तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आज कंप्यूटर जी हमारे क्या बोलना चाहते है कि अगर आप स्वेम हार नहीं मानते तो यकीन मानिए इस दुनिया में आपको कोई हरा नहीं सकता है अगर आपने सोच लिया कि नहीं भीया मेरे से यह नहीं हो पाएगा तो ही आ सफलता है हार नहीं मैं सका सफलता बोलती हूँ वो हर बार कुछ नहीं कुछ नया सिखाती है तो याद रखेगा अगर आप स्वेम हार नहीं मानते तो इस दुनिया में कोई आपको हरा नहीं सकता है आज हमारा वार्ड हेल्थ डे है साथ अप्रेल आज का तारीक है और आज ही के दिन 1948 में हमारे डबलु एचो का गठन हुआ था और हमारा वार्ड हेल्थ डे आज घोसित किया गया तो याद रखेगा, हमारा आज health day है, अब बात आती है कि हमारा जो test book pass है, उसको अगर आपका खतम हो गया है, तो आप यहाँ पर उसको renew कर सकते हैं, ठीक है ना, आप उसको renew कर सकते हैं, ठीक है, तो renew कर सकते हैं और coupon को लगा सकते हैं, PAC, PASS, ठीक है ना यहाँ पर कूपन को लगाई है P A C P A S S और आपको यह मिल जागा ठीक है तो आज World Health Day और Theme यहाँ पर लिखा हुए Theme discuss कर लेते हैं Our Planet, Our Health Our Planet, Our Health इस बार का Theme है जो हमको याद रखना है चलिए आगे बड़ते ब्रीवीजन कर लेते जल्दी से आपको बताना है कि Center of Monitoring के अनुसार किस राज्य का बिरोजगारी के छेत्र में हमारा जो है वो सबसे कम बिरोजगार में आप उसको देखेंगे 36 गड़ है गुजरात है पंजाब है या केरला है मतलब सबसे कम बिरोजगारी जो है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगी तो जनता बोले है सर हमने इसके उपर डिसकस किया था सिर्फ 0.6% लोग ही यहाँ के बिरोजगार है वो हमारा गुजरात नहीं है पंजाब नहीं है 36 गड़ के उपर टिक कर देते हैं सही जवाब है 36 गड़ यहाँ पर बिलकुछ सही है अब यहाँ पर ग्रैमी का हमारा अलबम आफ दा इयर पूछा जा रहा है कौन सा है अलबम आफ दा इयर है लीब दा डोर ओपन है मून लाइट है वी आर है वोमेन नेक्स डोर है क्या होना चाहिए हमारा Album of the Year जनता बोली है सर Album of the Year हमारा इस साल का है वो कौन सा है वो हमारा VR है ठीक है न अगला कोश्चन है A Colorful Word के लिए Best Children Music Album का पुरसकार किसको दिया गया है किरन आलुवालिया को है, फागुनी सा को है, आसा पाथुली को है या रॉबर्ट फ्लैक को है, जनता बोलेगी सर सही जवाब होना चाहिए हमारे VR को Best अगर Album का वोर्ड मिला हुआ है तो Best Child Music का वोर्ड मिला है, एक Colorful वोर्ड और इसको गया है फागुनी साह ने अगला कोश्चन है, विक्टर और्बन जो है, यह कौन से देश के लगातार, चौथे बार हमारे प्रधान मंत्री बने है हंगरी है, रोमानिया है, पोलेंड है, जमैका है तो जनता बोले, सर वुडा पेस्ट यहां की कैप्टल है, वुडा पेस्ट यहां की कैप्टल है और यहां के प्रधान मंत्री है, विक्टर और्नॉब, विक्टर और्नॉब यहां पे हंगरी के प्रधान मंत्री बने है बिल्कुल सही जवाब है अगला कोश्चन है लॉरेंस एंट टर्बो ने हमारे ग्रीन हाइड्रोजन को विक्सित करने के लिए सौट टर्म जो सीट है उसमें किस कमपनी के साथ जो है वो टाई अप किया हुआ है भारत मेट्रोलियम है न्टीपीसी है ओ एंजीबिए या इंडियन आउल कार्पॉरेसन है बने बता कि ग्यारा महरतना कंपनी priorities है उनमें से एक महरतना कंपनी ने इनके साथ टाई अप किया हुआ है जनता क्या बोल ली है जैकर जनता बोली है शही से इसका सही हुतर मदरास, आईटी कानपूर है, खड़कपूर है या आईटी रूड की है, कि इनमें से कौन सी आईटी है, जिसने हमारे एक्सिडेंट को लेकर के ये हैक्थान की सुरुवात की है, या जनता बोली है, सही जवाब होना चाहिए, आईटी मदरास, आईटी मदरास जितने ही होता दिख रहा है, अगला कोशन आपको बताना है, चीप आफ आर्मी स्थाप, एमेम नरावने जो है, वो तीन द्यूसी आत्रा पर कौन से देश में गए, मलेसिया, सिंगापूर, फिलिपीन्स या म्यानमार, क्या होना चीए, तीन द्यूसी आत्रा पर कौन से देश में यहां पर जनताव बुलेगी सलसाय उत्तर होना चाहिए मेरे को भी लग रहा है इसका सही जवाब है जिसकी राजधानी है हमारी क्या है सिंगापूर सिटी जो इसका नाम है वही इसकी राजधानी भी है Singapore is right answer Singapore यहाँ पे से उत्तर है यहाँ पे six rare reference material की खोच करने का जो स्रे है या उसको लेकर क्याने का जो स्रे है वो किसको कौन से हमारे minister को जाता है प्यूस गोले नितिन गटकरी है अनुराक सिंग ठाकूर है या हरदीप सिंग पूरी जी है यहाँ पे अन्ता बोलेगी सर हमारे देश के information and broadcasting minister इनका नाम अनुराक ठाकूर जी है यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा इंडियन कोस्ट गार्ड ने C-436 इंप्रूब सर्विलांस कोस्ट लाइन जो है वो कहाँ पर सुरू की है कौन सा राज्य है पुंड़ी शेरी के साथ उडिसा, अंधरा प्रदेश, अंदमान, नीकुबार, तमिल नाडू यहाँ पे जनता बोलेगी सही जवाब होना चाहिए तमिल नाडू जो है यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा तमिल नाडू इस राइट आंसर तो यहाँ पे जनता बोलेगी साथ सात्वी बार जो ICC की ट्रॉफी है उसको उठाने का जो स्रे जाता है वो ऑस्टेलिया को जाता है जितने लों यहाँ पर ऑस्टेलिया बोल ले है जवाब बिलकुल सही ऑस्टेलिया इस राइट आंसर खेलो इंदिया एथलीट का जो हमारा आउटलिट है उसको कौन सी हमारे एसोसियेशन ने जारी किया हुआ है एथलीट फेडरेशन आफ इंडिया है स्पोर्ट अथोर्टी आफ इंडिया है ओल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन है या Aero Club of India है बहुत बढ़ी है जनते हैं अपर जवाब दे रही है किसा सही उत्तर होना चाहिए हमारे यहां का जो Sports Authority of India है जिसको हम लोग SSI बोलते है SSI बोलते है वो हमारा इसके लिए दे रहा है आपको बताना है कि इन में से हमारे किस कमेटी ने किस देश के साथ एक ट्रेड कमेटी के गठन किया गया है जिससे कि व्यापार में समझोता किया जा सके Australia, Russia, Saudi Arabia या Japan किस के साथ यह हमारे कमेटी ने गठन किया हुआ है जनता बोले कि सर Australia हम सब सुन रहे हम सब समझ भी रहे लेगिन कभी कभी कुछ चीजों का response नहीं देना चाहिए Australia is right answer अगला question है यहाँ पे आपको बताना है कि set for monitoring इंडिया economy द्वारा जारी किये गए नवीनतम आकडो के अनुसार हमारा बेरोजगारी दर में यह तुमनों कर चुके भाई चलिए तो यह जो question थे वो इस बार के नहीं थे मतलब यह कल के नहीं यह परसो के question थे न यहीं बोलना चाहते हो जुमनों सर यह कल के नहीं परसो के question थे कम्प्यूटर जी जो है वो हमारे तुड़ा सा update नहीं हो पाए लग रहा कि कल के question उनको डालने थे और उनने परसो के question लगा दिया रिवीजन करने लिए खैर कोई बात नहीं कल के question को हम रिवीजन करा देंगे लेकिन वो कौन से ऐसी headlines थी जो हमारे लिए बहुत महत्तपूर बनी और वो हमारे लिए जो है हाँ सब जो है वो परसों के question थे हाँ चली समझ गया है तो हमारी कौन से ऐसी headline है जो हमारे लिए बड़ी महत्तपूर थी और जो हमारे अकल के अख़बार की सुर्खिया बनी ठीक है तो आपको बताना है कि Forbes Billinear 2022 में मुके सम्भानी का जो अफ्थान है वो दस्वे नंबर पर आ चुका है तो Forbes ने अपनी करोड़ पतियों की ने अरब पतियों की लिष्ट को जारी किया है जिसने मुके सम्भानी जो है वो दस्वे नंबर के सबसे अमीर विखती है और डीटेल में सुरुबात की है ठीक है ना चली आगए तब चलते है ओहियो स्टेट सिनेट सिनेट ओनर विवेक अगनिहोतरी फॉर्दा कस्मीर फाइल्स तो कस्मीर फाइल्स बहुत जादा चर्चा में ही है तो ओहियो स्टेट ने इसके निदेशक विवेक अगनियोत्री जी को सम्मानित किया है मतलब उन्होंने भी लगे हाथो जो है DLF चेर्मेन राजीव कुमार रिचेस्ट रियल स्टेट इंटर्प्रिनियोर यहाँ पर जो DLF आपनों को ने नाम सुना ही होगा DLF के जो चेर्मेन है राजीव सिंग उनको सबसे अमीर रियल स्टेट इंटर्प्रिनियोर का खिताब दिया गया है ठीक है ना तो याद रखेगा राजीव सिंग जो है वो हमारे DLF के चेर्मेन है और सबसे अमीर रियल स्टेट के इंटर्प्रिनियोर है JSW Infrastructure Commissions First Terminal at NMPT हमारे JSW Infrastructure ने करनाटक में New Mangalore Port Trust में अपना पहला कंटेनर टर्मिनल चालू किया है New Mangalore Port Trust ने करनाटक में अपना पहला कंटेनर टर्मिनल जो है उसकी सुरुवात की है ठीक है तो ये भी हमारे लिए बड़ा मात्तपूर कोश्चन है अगला कोशन है Parliament Passes Bill to Merge Three Municipal Corporation अब दिल्ली की जो हमारी तीन Municipal Corporation थी अब उनको मिलाया जा रहा है और एक Municipal Corporation मनाई जा रही है एक महानगरपाली का बनाया जा रहा है दिल्ली में अगला कोशन है दिल्ली Board of School Education Sign Agreement with the Jyoth Institute हमारे दिल्ली Board of Education ने Jyoth Institute के साथ मिल करके एक समझाते हैं पर साइन किया है ठीक है अगला कोशन देख लेते है Elon Musk जो कि हमारे Times Personality of the Year है उन्होंने ट्विटर के Board of Director को जोईन कर लिया है मतलब Board of Director में ट्विटर के सामें लोग है Vice Chairman, Vice हमारे जो Chief है जिसके नाम हम लोगों ने जनवरी में ही पढ़ा था हमारे कौन? Lieutenant General Manoj Kumar Pande all set to become the new Army Chief ठीक है ना अब ये हमारे जो है new Army Chief बनने की सारी की सारी जो है वो इनके राष्टे साफ हो चुके मतलब अगले नए हमारे देश के General बनने वाले हैं Manoj Pande जी ठीक है ना Manoj Pande जी जो है वो बनने वाले अगला कोशन है एप प्रोजेक्ट कम अब फार सेटिंग हॉबीज हब्स इन दा दिल्ली गॉर्मेंट स्कूल नए सिक्छड सत्र के दौरान नरत संगीत और कला सिल्प गती विदियों के साथ दिल्ली में सरकारी स्कूलों में हॉबी हब इस्थापित करने की परियोजना पे काम चल रहा है तो यहाँ पर प्रोजेक्ट है किसके लिए हॉबी हब सेट करने का दिल्ली में किसके लिए स्कूल में डान्स, म्यूजिक, आर्ट और क्राफ्ट एक्टिविटीज के लिए यह हमारा एकेडिमिक सेसन यहाँ पे सुरू किया जा रहा है हमारे यहाँ पर जो तीन है वो क्लीन एनर्जी मेटेरियल एक्सेलरेशन प्रेटफॉर्म को लाँच किया गया है ठीक है यह भी हमारे लिए महत्तपूर हो जाता है चलिए गईस तो जो हमने हेडलाइन पढ़े ज़रा उनका डीटेल में इनलिसिस कर लेते है जल्दी से फटा पट फोप्स के हमारे बिलिनियर्स के सूची में नंबर एक पर कौन है जिस पर दसवां इस्थान मुके संबानी का है तो कंप्यूटर जी ने तुम लोग यहां पर नकल करा दिये तो फोप्स की जो अरब पतियों की लिस्ट है उसमें नंबर एक पर किसका इस्थान आता है मुके संबानी है जेफ बेजोज है ऐलान मस्क है या गौतम अडानी है तो यहां पर जनता बोलेगी सर हमारे फोप्स की जो लिस्ट है उसमें नंबर एक का जो इस्थान है नंबर एक पर जो है उनका नाम ऐलान मस्क है सबी लोग जानते हैं इनके बारे में हमारी जो टेसला है उसके सी-ई-उ चेयरमेन और स्पेसेक्स कंपनी के मालिक एलन मस्क के उन टॉप एन मुके सम्बानी दसवे नंबर पर है चलिए इस लिस्ट को जड़ा देख लेते हैं जल्दी से एलन मस्क सबसे नंबर एक पर आपको दिखाई दे रहे हैं ठीक है यह टेसला के मालिक है स्पेसेक्स कंपनी है बोईंग कंपनी के पास है ठीक है तो 219 मिलियन की संपत्ती के साथ यह नंबर एक पर दिखाई दे रहे है Reliant Industry के जो चेर्मेन है वो दसवे नंबर पर आपको दिखाई दे रहे है ठीक है ना तो मुके संबानी के जो संपत्ती है वो एक सो मिलियन डालर आपको दिखाई दे रही है और Elon Musk की 200 मिलियन डालर मतलब इनसे डबल से भी जादा है गौता मादानी के पास कुल 90 मिलियन की संप संपत्ति है तो यह सारी के शारी हमारे लिए महातपूर हूं मनबर एक पर आपकान म्याCarों को सारा की ठाम सिते हैं बिंगे टश नहीं टेके कीन मुख सारे का तो Brent मक्स की कंपणी कौन कौन से टेसला है इस पेसेक्स है बोइंग कंपणी है इना सोलर सिटी है ओपन ए आई यह सब इनकी कंपणी है और धमा के तरीके से आगे बढ़ रहा है चलिए आगे चलते तो 1988 में अदानी समू के हमारा विलियन के साथ इस्थापित किया गया था बाते बताईगे लेकिन हमारे लिए इंपोर्टेंट जो है वो पीछे वाला है कि कौन सबसे अमीर है और इंडिया का अदानी साब और अमबानी साब की पास कितनी संपत्ति है हमारे अब पर RIT is entered with the MOU for the annual collaboration for road design and road safety जैसे कि हम लोग देख रहे हैं कि road safety के उपर बहुत ज़्यादा focus किया जा रहा है अभी IT हमारी मद्राज जो है उसने हमारे एक accident को लेकर के रिनॉल्ट और निसन के साथ एक collaboration किया अब यहां पर हम देख रहे हैं कि IT कौन सी है जिसने हमारे rights के साथ मिल करके सड़क को कैसे बनाना है कैसे road safety के उपर focus करना है वो यहां पर किया है यहां पर IT दिल्ली की तरफ बहुत सारे बच्चे जा रहे है तो IT दिल्ली is right answer IT दिल् में जो घोसित किया गया लगा था तीन साल से IT मद्रास है ठीक है ना चली आगे तब चलते हैं यह हमारा जैसे हमने बताए परम गंगा रुडकी में है अब लोगोंने बताया भी था परम गंगा और परम सक्ती तो अगला हमारे आपर rights जो है यह एक leading engineering consulting corporation है जहां पर हमारे road design और road safety measures को लेते हुए क्या बना जाएंगे projects बना जाएंगे चली अगला question देख लेते हैं अपरेल 2022 में city के social innovation lab द्वारा excellence program के लिए निम लिखित में से किसे चुना गया है अपरेल 2022 में हमारे इन में से किस city को अगर आप देखेंगे चुना गया excellence program के लिए जेडेक्स है आपका जो है fresh desk है you go say and proof hubs है social innovation lab के द्वारा acceleration program के लिए इन में से किसे चुना गया है तो जब साही जवाब होना चाहिए WS WS is right answer तो cyber security हमारे लिए बहुत important मुद्दा हो चुका है और WS जो हमारा एक software as a service की तरह काम करने वाला है यह city social innovation lab की तरह काम करने वाला है इसको IIT कानपुर ने incubate किया हुआ है है ना चलिए आगे चलते हैं अगला next question देख लेते है 2022 में हमारा जो United Nation Democracy Fund है उसने कितने हमारे पैसे का जो है वो contribution कर रहा है इंडिया में इंडिया में कितने हमारे USD का contribution कर रहा है United Nation Democracy Fund यहाँ पर जनता बोल लेए ऐसा सही उत्तर होना चाहिए भारत ने कितने हमारे USD का contribution किया हुआ है United Nation Democracy Fund में तो वेरा इसका सही जवाब है हमारा बिल्कुल 1500 मतलब 150,000 USD अगर हम इसको बोलेंगे तो 1050,000 USD का जो है वो हमारा fund UNDEF मतलब United Nation Democracy Fund में इन्होंने दिया हुआ है तो United Nation इंडिया की रैंक जो है वो 93rd है इन Liberal Democracy Index में ठीक है चली आगए तब चलते है अगला कोशन क्या आजाता है हमारे पास April 2022 में Ohio State के सीनेट ने किस फिल्म के हमारे डारेक्टर को एक जो है सर्टिफिकेट दे करके सम्मानित की है परकास जाएं SS राजा मौली है विबेक अगनिहोतरी है अनुराग कस्याप है तो मैटा हर जगे आज कल इसी फिल्म के चर्चे हैं आप लोगों को देख ले होगे हर जगे पर लोग जो हैetin देखने के जा रहे हैं इक होता हैना कि माउट पॉब्लिशिति होती है लोग उसके बारे में बताते हैं लोग देखने के लिए जाते हैं तो यह सारी चीजें लेकिन फायदा जो है overall director साब को बहुत ज्यादा हो फिल्म में से एक रहेगी, ठीक है, चली, आगे तब चलते है, हर साल विकास और सांती के लिए, अंतर राष्टी खेल दीवस का मना जाएगा, तो हमने पढ़ा था, Day of Development and Peace for Sports, celebrated in 3, 4, 5 या 6, तो जनता है, आपर जवाब दे रही है, सर सही उतर होना चाहिए, यहाँ पर 6 अपरेल, 6 अपरेल is right answer, 6 अपरेल जितने बच्चे बोल ले हैं, उनका जवाब बिल्कुल सही है, option number 4, यहाँ पर अगला question है, ग्रोहे एन हुरन, इंडिया real estate rich list में, हमारे सबसे धनी real estate entrepreneur कौन है, सबसे richest entrepreneur हैं वो, राजेस मलहुत्रा अनिल अगरवाल है, राजियू सिंग है, या सुरेश शंदर सचदेवा हैं, तो जनता फिर से जवाब देना सुरू कर रही है, और गेहो और हुरन की real estate list के अनिसार, DLF के हमारे करता धरता, जिनका नाम है, हमारे राजियू सिंग, राजीू नाम बड़ा फेमेज है, राजियू नाम al-ka, राजियू नाम हमारे पुर्षों में और al-ka नाम महिलाओं में, बड़ा फेमेस है, तो राजियू कुमार देल में इसके बाद से आते हैं मंगला एन लोधा फैमली यह भी हमारे घर रियल स्टेट के ही बिजनेस से आते हैं फिर चंद्रू है फिर आपके जितेंद्रा वीरुवानी है विका सोबराएं तो बाकी के लोग आ जाते हैं लेकिन नंबर एक पर कौन है डियलेफ समू है जो कि हम रिफाइंद कंस्ट्रक्षन है ज्या अपका विंतन बर्ग कंस्ट्रक्षन से कौन है यहां पर सभी बच्चे यहां पर बोले है कि सर हमारे न्यू मंगलॉर पोर्ट अगर देखेंगे तो हमारा जो है वो अरफ सागर के किनारे आपको देखने मिलेगा करनाटक में यहां पर jsw ने अपना पहला container port की सुरुवात की है container हमारा जो टर्मिनल है उसकी सुरुवात की है और यह हमारे लिए काफ़ इंपॉर्टन जाता है हमारे पूरे इंदिया का सबसे वड़ा container टर्मिनर जो है यह आपको दिखाई देगा कहां पर यह है आपका गुजरात में ठीक है ना चलिए तो यहां पर jsw आपको दिखाई देगा गुजरात के कहां कि पर इसको कांडला पोर्ड बोलते थे के नाम से जानते हैं के अगला की आगनिक करना थे पर याद करना आपके लिए जरूरी है क Ск vocês को करनातक में बनेरगटा के केंद्र मुप पर बंदी बना कर रखा अब पूरे इंडिया के सबसे ज़्यादा टाइकर्स में दूसरे नंबर पे यहीं पे आपको देखने को मिलेंगे पहले नंबर पे MP है दूसरे नंबर पे करनाटका है पहले इसको टाइगर इस्टेट बोलते थे लेकिन दो साल पहले MP ने वापस से उसका तमगा हांसिल कर लिया तो GSW Infrastructure ने हमारे एक टर्मिनल की सुरुवात किये है कहां पर मंगलेवर में इस टर्मिनल की कारगो छमता है 2.4 lakh TEU चली आगे तब बात कर लेते अगला कोशन है NTPC has linked up packed with the filling the blanks to blend green hydrogen with piped natural gas PNG में PNG और NTPC के बीच में हमारे किस company ने जो वो tie up किया है जिससे वो green hydrogen और piped natural gas का संचालन करेंगे गुजरात है, इंदरपरस्त गैस है, UPL है या हमारा गेल इंडिया लिम्टेड है गैस लिम्टेड है है, इंदरपरस गैस लिम्टेड है UPL gas sobreков private limited निश्चेा है या गेल इंडिया private limited है सभी बच्के जवाब दे रहे यहां पर किसल्य का इसका सहिब्ता होना चाहिए हमारा Gujarat gas limited गज़रात gas limited कि इटने जितने बच्के होता है वो मेथेन का होता है उसके राव आपको यह देखने को लेगी फिर प्रोपेन व्यूटेन एंड बागी कि हमारे होते लेकिन 90 परसेंट ज्यादा नैच्रल गैस में मेथेन होती है मेथेन को मार्स गैस भी बोलते हैं और दलदल से निकलने वाली गैस भी बोलते हैं थेन गहें CH4 इसका फॉर्मूला होता है कई बार हम से पूछा आता है ठीक है ना तो एंटी पीसी ने गुजराद गैस लिम्टेट के साथ एक समझावता किया है जो गुजराद गैस लिम्टेट द्वारा आपूर्त की जाने वाली पिएंजियो और हाइड्रोजन ग्रीन हा करने का यहां पर यूजनाय बनाई जा रही है ठीक है चलिए एंटी पीसी की स्थापना मेटा साथ नमबर 1975 में हुई थी और इसका हैड़कोर्टर कहां पे हमारे दिल्ली में अगला कोशन देख लेते हैं पांच अप्रेल को केंद्री माड़ी जी मंत्री और उद्योग मंत तो बताईए क्या होना चाहिए तो जनता बोल लिए सर हमारे देश के जो कॉमर्सियल मिनिस्टर है पांच अप्रेल को जिस देश की यात्रा पे गए है उसका नाम है ऑस्टेलिया तो ऑस्टेलिया में फ्री ट्रेट कमेटी बनाई जा रही है उसी के निरक्षन के लिए ये हमारे औस्टेलिया गए प्यूस गोएल जी ठीक है ना तो यह हमारे देश के कॉमर्शियल मिनिस्टर चलिया यह बात कर लेते हैं तो सबसे पहले हमारे पास जो केंद्री वडिज मंत्री है और उद्योग मामले के मंत्री है खाद्य और साजुनिक वित्रन मतलब हमारे फूड सप्लाई मिनिस्टर है वो पाच अपरेल को आस्टेलिया की त्यून द्यूसी यात्रा से दिल्ली को रबाना हो गए उन्होंने अस्टेलिया के प्रधान मंत्री के विसेस दूत तोनी अबर्ट के साथ बासीत भी कि ऑस्टेलिया भारत का 17 सबसे बढ़ा व्यापारिक साजय दार है लेकिन आगर हम बात करेंगे भारत का ऑस्टेलिया के संदर में तो 90 नमबर पर ओजाएगा तो दोनों चीज़ याद रखने हैं और बारत और ऑश्टेलिया का 90 नमबर पर ब्यापाजिक साज़ेदार है कियर ये तो आपका पूछा नहीं जाएगा तो हमारा जो ऑस्टेलिया है उसके आस्पास के जो हमारे धेस हैं उन महादीब को अब नया नाम दिया जाता है OCIANEा महादीब इसमें हमारे कौन-कौन से कंट्री आते हैं सबसे पहले तो ये दो कंट्री जाते हैं Australia उसके पाचे छोटे-छोटे से दीब समुवा आते हैं बिल्कुल छोटे-छोटे से जैसे पापा न्यूगीनिया हो गया इसी सहर या कस्वे से भी कम होती है लेकिन इनको नया देश का तमगा दिया गया है ओस याना कंट्री इनको बोलते है ठीक है ना चलिए आगे तब चलते हैं हमारे यहाँ पर जो अप्रे 22 में केंद्री मंत्री धर्मेंद्र प्रधान जी ने किताब का जो है वो भी मोचन किया जिसका नाम है बिर्सा मुंडा जंजाती नायक ठीक है बिर्सा मुंडा और उसको या से लिखा है ट्राइबल हमारे हीरो या जंजाती नायक इसको किस ने लिखा हुआ है मीना नायार ने लिखा है हिम्मा सिंग सेखावत ने लिखा हुआ है डॉक्टर स्री राम चॉलिया ने लिखा हुआ है या अलोख चक्रवाल ने लिखा हुआ है तो यहां पर अगर हमने देखा है कि हमारे पास जो क्रंच टाइम है आप लोगों ने बताया कि स्री राम चॉलिया जी ने लिखा हुआ है लेकिन अगर इसकी बात करेंगे तो बतलब स्री राम चॉलिया पढ़ र जन्जाती नायक ये प्रोफेसर अलोक चक्रवाल ने लिख करके यहाँ पर एक बहुत important काम किया हुआ है और यह हमारे लिए काफी important भी हो जाते हैं तो इनका जनम दिवस होता है 15 नवंबर 1875 में अंग्रेजो के विरुद्ध लगान माफी के लिए आंदूलन किया था जिन्ह हमारे जारखंड के बहुत बड़े हीरों है तो बिर्सा मुंदा के नाम पstem स्टेडियम है बिर्सा मुंदा के नाम पे हमारा एइरपोर्ट है बहुत important है यह हमारे जारखंड के बहुत लिए नयता ठीक है तो crunch time जो आप लोगों ने बताया था यह हमारे मिनाक्षी लेखी छो ने इस किया हुआ है और उसके बाद से लेकर ने लिखुए यह बदाए नग्ाएंड वेंटर इन यूरोप यह?" यह भी हमारी किताब गिताब है तो याद करना सभी को आपको बताना कि प्रकति के हमारे बहुत सकते हैं कि अवेर करने के लिए इन्वायरमेंट अवेर करने के लिए जो प्रकति हमारा जो मसकट है इन्वायरमेंट को हमारे क्या करने के लिए अवेर करने के लिए एक मसकट रिलीज किया गया जिस भया भूपेंदर याद होना चाहिए तो प्रकति जो है उसको यह आपको दिख रहा होगा यह मसकट यहां पर यह प्रकति है और यह लॉंच किया हुआ है हमारे भूपेंदर याद हो जी ने लिए बटन दवा के शुरू कर रहे हैं अब दोस्तों गर बात करें तो हमें अवे प्रकति के लिए सबसे खराब है अगर आप प्लास्टिक का इस्तमाल कर रहे हैं तो हमेरी प्रकति के लिए बहुत खराब है तो याद रखेगा हमारे दो फरवारी को वर्ड वेटलेंड डे सेलिब्रेट होता है, हम अगर देखेंगे तीन मार्च को वर्ड वाइल लाइफ डे सेलिब्रेट होता है, अगर हम 21 मार्च को देखेंगे, तो वर्ड वाटर डे होता है, अब आगे यह अडे जाने वाले हैं, है ना, 22 अप्रेल को हमारा वर्ड अर्थ में यहां पर यह आपको लिखना कहीं नहीं है इनकी थीम याद कर लेना यह एक्जाम में आने वाली आई होप सो आपका जीए तभी नेक्स लेबल पर जाएगा जब आप थोड़ी सी मेहनत करेंगे तो हमारे आप पर इन्वार्मेंट एन्वारे फॉरेस्ट क्लाइमेट चेंज मिनिस्टर भुपेंद्र यादो जी ने मसकट प्रकति को जिसको आप लोगों ने देखा है पांच अप्रेल को लॉंच किया हुआ है जो कि हमाएक के इन्वेट करता है कि हमें पॉलूशन को कंट्रोल करना चाहिए हमको eco-friendly चीज़े इस्तमाल करनी चाहिए ये सारी चीज़े हमें यहाँ पर बताती है ठीक है ना चलिए तो आगे चलते के अगला कोशन हमारे पास आता है कि इंडियन पार्लामेंट पास दा एकाउंटेंसी बिल इन अप्रेल 22 विच आप दा फोलोइंग एक्ट हैस नॉट इन में से हमारा यहाँ पर जो हे एकाउंटेंसी बिल को लाँच किया गया है इसमें से कौन सा संसोधन नहीं किया गया है किसमें कोई परीवर्तन नहीं है Chartered Act 1949, Cost and Work Account Act 1959, Company Secretariat 1980 या Trade Union Act 1926 इसमें से किसमें कोई भी छेड़शाड नहीं की गई है तो हमारे यहाँ पर जिस तरीके से संसद में अभी बिल पास किये जा रहे है दिल्ली के Municipal Corporation को एक करना, तीनों को मिला करके एक Municipal Corporation मनाना यह सब चीजें चल रही है, तो इसी तरीके से हमारा इसका तो जवाबी नहीं बताया, कौन सा नहीं है तो यहाँ पर जिसके साथ छेड़शाड नहीं की गई है वो हमारा कौन सा, Company Secretariat 1980, 1980 के साथ छेड़शाड नहीं की गई है और इसका जवाब यहाँ पर कंप्यूटर जी नहीं लिखा नहीं है अब यहाँ पर देख लेते हमारे Current Affairs का कोश्चन है Hobbies Hub Government School in April 22 किसने परियोजना सुरू किया है Hobbies Hub, 36 गड़, पंजाब, राजिस्थान या दिल्ली Hobbies Hub जो परियोजना है Government School की वो किस राजिने सुरू किया है तो देखें, यहाँ पर Hobbies का मतलब चाहता है Hobbies का मतलब होता है आपकी आदते और आपकी जो आदते हैं बच्चों में जैसे कि उनकी ड्रॉइंग करना, डांसिंग करना, स्पोर्स में डालना यह बहुत जरूरी है, जिससे कि उनका दिमाग एक सही सोच की तरफ, एक पॉजिटिव एप्रोच की तरफ जाए और इसकी सुरुवात करने वाला जो स्टेट है, वो है दिल्ली अर्विंद केजरिवाल ने इसकी सुरुवात किया होबी जब जहांपर आप अलग अलग तरीके की होबी सीख सकते हैं, खेल सकते हैं, इंज्वाय कर सकते हैं अब दिल्लीक में हमारे कई सारे नेताओं की भूमी है, जहांपर उनको अंतिम विदाई दी गई थी जैसे की हमारे एक्जाम में पूछा आता है, राज घाट, मात्मा गांधी की सबी लोग जानते हैं, विजे घाट जिनकी समाधी स्थल है, वो है हमारे लाल बादु सास्त्री, है ना, सांती पुरुस इनको बोलते हैं, सकती स्थल, सफदर जंगरोड, इंद्रा गांधी जी अभय घाट, मुरार जी देशाई, उसके बाद से अगर देखेंगे, महा हमारे प्रयाण घाट, यह हमारे डॉक्टर राजेंदर प्रसाद जी है, ठीक है ना, चैत्र भूमी, चैत्र भूमी बेटा किसका है, डॉक्टर बीमनाव अमेडकर, बावा साब का चैत्रा भूमी ह और उसके बाद से आते हैं, स्मृती, राष्टी, स्मृती या अटल घाट, यह हमारे अटल भिहारी बाच पे जी किये, तो स्मृती, राष्टी, राष्टी, स्मृती, यह हमारे बाड़ा महत्तपून है, एक बार आप लोग इसको जरूर याद करिएगा, क्योंकि पूछा हैं, कि यह वीर भूमी किसकी समाधिस्तेल है, और आपको उपसंदे करके कन्फ्यूस कर देंगे, है ना, चैत्रा भूमी में कौन से हमारे जो है वो नेता, जो है उनका समाधिस्तेल है, तो आपको याद होना चाहिए, सांती वना, भैगाट, सब हमारे लिए महत्तपून है इसलिए यहाँ पर हम आपको यह दिखा दे रहे हैं, ठीक है ना, चलिए आगे चलते हैं, अब आगे हमारे पास आता है, तो यह हमारा जो प्रोग्राम में क्या है, सैच्छिडिक संस्थान के साथ, उनको ने ने प्रोजेक्ट पे काम कराना, क्राफ्ट उनको सिखाना, उन से कि हम अपने जीवन में कोई ना, कोई जीव का पारजन कर सके, है ना, जीव का पारजन का मतलब है, लिविंग जहन रहने के लिए चीज़े कमा सके, और उसके लिए क्राफ्ट का आना बहुत जरूरी है, सबके अंदर कोई ना, कोई स्किल होना बहुत जरूरी होता है, त पूछो आपस में पूछ लो होबी क्या है चैलिए तो इसके लिए हमारे दिल्ली सरकार जो है वो काम कर रही है अप्रेल में हमारे नए जनरल कौन बनते हुए दिखाई दे रहे हैं हमारे जो एमेम नरावने जी है इनका कारिकाल खता मुरता हुआ दिख रहा है लेकिन अब नए हमारे जनरल मतलब आर्मी के प्रमुख कौन है एसस महल है उपेंद्र दुबेदी है राणा परताप कलिता है या हमारे मनोच पांडे है तो दोस्तों अभी हम लोगों ने देखा था हम लोगों ने यहां पर देखा यह देखो फिर आ गया लड़का तुमको हम क्या करे तुमको कल हम जो है सोच एक दिन में सुधर जाएगा लेकिंदे को फिर से पढ़ा ही कर लो तो एसस महल के उपर हम लोगों ने बात की थी मैटा अभी दो दिन पहले जो हमारा डिफेंस ट्रेनिंग स्कूल सिमला में उसके कमांडेंट बनाए गया थे एसस महल तो अब इनक अज़टे द्हाए法 है आर्मी स्टाफ हमारे मनुझ मांडे जी तो आप इनको यहां पर टिक कर दीजिए नंबर घर लेके जाएंगे आप लोग याद अजब अब इहां पे आप देखेंगे हमारे बताई गई यह थी मार्सल में सोक स्थम 1997 सोठ शोट इन और स्टार होते हैं तो ये कुछ आपके सिंबल होते हैं डीफैंस यगर आप प्यारी कर रहें तो आपको ये पता होना चाहिए अफीसल र yolको ती है कमीसेंड र technically लेफटी नेंट से और स्थार यह सब्सक्रेces दोए सब्सक्राइब की संब्सक्राइबिकन के estar के साथ यह सब्सक्राइबा मिनाथा यह उसके पारे में जानते हैं चलिए पर डिफेंस के लिए जनरल नरावले जी प्रबल दावेदार है और हमारे जो थेनाध्यक्ष बनने वाले है थल सेनाध्यक्ष मतलब जनरल जो बनने वाले है वो कौन है पांडे जी तो पांडे जी हमारे देश के जनरल बनने वाले है तो इनको इबाव सभी लोग बधाई दे दीजे पांडे जी क अब आपको अतना है कि दिल्ली के छात्रों के लिए जर्मन जर्मन भासा का पाटिकरम की पेसकर करने वाला जो संस्था है उसका नाम क्या है तो यहाँ पे आपके सामने लिखे हुए है नाम आप बताईए क्या होना चाहिए जनता बोले साथ सही उत्तर होना चाहिए मेरे को भी लग रहा है ग्रोथ इंस्टिटूट ने जर्मन भासा सिखाने के लिए दिल्ली के साथ टाई अब क्या है अब देखें यहाँ पर हमारे जो प्रमुख यूनेस्को हेरिटेज साइट है वो बताई जा रहे हैं जैसे कि कुतुम मिनार दिल्ली में है रानी की बाव जो आपको देखने के मिलेगा गुजरात में तो इसी तरीके से यह सारे के सारे हैं टोटल 40 साइट है टोटल 40 साइट है हिंदुस्तान में आपको वो पता होना चाहिए कि वो भाया कहां परिस्थित है और वो कब यूनेस्को हेरिटेज साइट में घोसित की गई उसको बनाने वाले राजा कौन से वन्स के थे वो राजा कौन थे तो यह आपका मौलिक करतव है फंडामेंटल ड्यूटी है अगर आप यहां पर ससी की रेलवे की या आप डिफेंस की या पुलिस की तियारी कर रहे हो तो यह हमारे जो हेरिटेज साइट है यह कब बनाई गई इनको कौन से वन्स के राजाओं ने बनाया है और यह कहां पर है यह तो सब को पता होगा ह लिजे बहुत बढ़िया आपके लिए यहां पर हो जाएगा तो हमारे यह पर जो है 30 इसके लों में जर्मन भासा सिखाई जा रही है और उसके लिए टाइप किया है ग्रोथ इंसिट्टूट के साथ लेंग्वेज बहुत इंपोर्टन होती है हमारे देश में 22 लेंग्वे तो लेंग्वेज आप जितनी ज्यादा सीखेंगे आप उतने ज्यादा लोगों से इंट्रेक्ट करने का आपको मौका मिल सकता है ना तो बड़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है ना जुबेर लेंग्वेज आपको सीखनी चाहिए तो जर्मन लेंग्वेज केजरी वाल जी एक पहल लेकर क्या रहे हैं और हमें यह कनेक्ट करने वाले हैं यहाँ पे कुछ आहुंबर्ख है जो आप लोगों को देना है करना है लेकिन आगे बढ़ने से मैं आपको पहले बताना चाहता हूं कि SSC का बैच हो या RRB NTPC का RRB NTPC के बैच की हमारे अंतिम डेट चल लेगा स्कूल विधा क्लास के इसमें आप इंड्रोल कर सकते हैं पूपन-कोड लगाए कैं पी एंटी-ई-चे-चे-ई-ची किसी भी आप सेलेक्ट बैश में लगाईएगा सी यह जैसे ही लगाएंगे आपको डिस्कांट मिल जाएग इसकांड मिल जाएगा आपको मैक्सि यह सुरू होने वाला हम देख रहें बच्चे इसमें इन्रोल नहीं कर रहे हैं जो फाउंडेशन क्राइस कोर्स लिखा होगा यह भी आप यही कूपन कोड लगाईए 16 समय मिल जाएगा और MTS वालों के लिए भी क्राइस कोर्स लेकर क्या रहे हैं वो भी बड़ा ही ऐसे ही है सस्ता सा है आप उसको भी इन्रोल कर सकते हैं सेम कूपन कोर्स है तो गाईज मिलते हैं अपनी क्लासे में हूंबग एक बार आप लोग देख लीजिए यह आपका ILO का हेड क्वाटर क्या है मिसन सक्ती हाँ जो हमारी होती है वो कौन से किसके साथ एक्सरसाइज होती है कुक स्ट्रेट कहां पर आपको देखने को मिलेगी और अरावली माउंटेन का सबसे उंचा पीक कौन सा है यह कुछ बाते जो आपको याद रखनी है एक्जाम में पूछन के काबिल ठीक है चलिए